नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा इस विडियो में हम डिसकस करेंगे कि CTDT टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है CTDT टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और CTDT टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि CTDT टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में CTDT टैबलेट को लेना रocused नहीं होता है CTDT टैबलेट के अंदर डो दवाओं का combination होता है CTDT टैबलेट के अंदर सौर्ट कम्पोजिशन क्लोर्थेलिडोन और टेलमी सार्टन होता है। CTDT टैबलेट का उप्योग ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए और शरीर में सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ा से लखवा लगने का, दिल का दौरा पढ़ने का और किड्नी खराब होने की समस्याय होने का जोखिम अधिक हो जाता है। शरीर में लिवर, किड्नी और दिल से संबंधित बीमारिया होने की वज़ा से पैरो या शरीर के अन्य हिस्सों में सूजन हो सकती है। इसलिए सूजन को कम करने के लिए भी डॉक्तर CTDT टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। जिन व्यक्तियों को कोई किड्नी से संबंधित समस्या है या जिन लोगों की किड्नी अच्छी तरह से काम नहीं करती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि CTDT टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में CTDT टैबलेट की वज़से कोई सीरियस साइड इफेक्स नहीं होते हैं। लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में CTDT टैबलेट की वज़ा से चक्कर आ सकते हैं, सिरदर्ध हो सकता है, कानों में कुछ बजने की आवाज आना और आखों में धुंदलापन हो सकता है, इसके अलावा CTDT टैबलेट की वज़ा से नीन अधिक आना, पेट में बेचैनी, द जैसे सोडियम, पोटैशियम और कैल्शियम का संतुलन बिगर सकता है, अगर आपको CTDT टैबलेट को लेने के बाद शरीर में बहुत ज्यादा कमजोरी, चक्कर आना, मासपेशियों में एठन, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और मुं में सुखापन होता है, तो आपको तुरंत ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए, CTDT टैबलेट की वज़े से शरीर में पानी की कमी बहुत ज्यादा हो सकती है, शरीर में पानी की कमी बहुत ज्यादा होने पर किड्नी की कार्यप्रणाली बिगर सकती है, इसके अलावा CTDT टैबलेट की वज़े से ब्लड लक्षन होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए अब हम डिसकस करेंगे कि CTDT टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में CTDT टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है CTDT टैबलेट को शाम के चा और रात के समय बार-बार पेशाब के लिए जाना पड़ सकता है अगर किसी व्यक्ति को पेशाब नहीं आ रहा है या जिन व्यक्तियों में प्रोस्टेट का साइज बढ़ने की वजह से पेशाब कमा रहा है ऐसे व्यक्तियों के लिए CTDT टैबलेट का सेवन करना रेक्में होता है CTDT टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर CTDT टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह के समय लेने की सलाह देते हैं CTDT टैबलेट की खुराक उम्र शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकती है इसलिए आपको CTDT टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना CTDT टैबलेट को नहीं लेना चाहिए अब हम जानेंगे कि क्या प्रेग्नेंट महिलाएं और स्तन्पान कर रही महिलाओं के लिए CTDT टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को CTDT टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्तर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को CTDT टैबलेट को नहीं लेना चाहिए